हम ब्रीफली आपको इंफॉर्म करेंगे क्या के इनिशेटिर स्टेप्स लिए जा रहे हैं और क्या अपील पॉब्लिक से रहेगी डिरेक्टर साहब इसके बाद बताएंगे क्या केसिस रहें जो पॉजिटिव हैं उनके ट्रीट्मिंट का क्या है आज दो केसिस जैसे आपने देखा होगा कि हमारे पास यहां पर पॉजिटिव हुए हैं उसमें आरड़ी जो स्टेंडर ओपरिटिंग प्रॉजिजिडर है उसके इसाब से काम चाद रहा है कुछ जो ट्रावल हिस्ट्री थी इनकी उसके मुताबक देखके जितने भी कॉंटाक्ट ट्रेसिंग की जा रही है काफी सारे लोग इसमें सामने आ रहे हैं जिन्होंने फ्लाइट्स में ट्रावल किया है या घर पे या बाकि कहीं फंक्शन में जो उनके सब कॉंटाक्ट म उसके बाद जो भी मैडिकल प्रसुजर है वो फॉलो किया जाएगा अगर कहीं को टेस्ट की जरूरत है वो किया जाएगा वा अगर को पॉसिटिव फर्बिद उसमें होता तो अपादिगली इनका फॉलो होगा अभी ताथ इसके साथ हमारे साथ तो टीन पॉसिटिव केसे सित्व नगर में है ब्रॉडी बताना चाहूंगा पिछले अरूंट 15 डे से ग्रेट रिस्पॉंट्स रहा है अड्मिनिस्टिशन का रिस्टिक्शन को लेकर सबसे पहले स्कूल्स को बंद किया गया था प्राइमरी लेवल पे लें कॉलेजिज को हाई राइन हाई इसकंडी को बताएंगे कि लॉग्डॉन और कंप्लीट जो आपको घर पर रहने की ज़रूरत है उसकी क्या इंपोर्टेंस है बाकी कंट्री से जो एक्जम्पल है उसके अलावा जो डिजीज का स्प्रेड का पैटर्न है उसको रोकने के लिए उसको चैन को ब्रेक करने के लिए क्या जो सिंप्टोमेटिक थे उनको होस्पिटल चेकप किया गया है उसमें अभी भी कोई हमारे पास ऐसा परिशानी वाला केस नहीं है और इसकी अरवा क्वारिंटीन शेहर में डिवल्प की जा रही है हमारा टार्गिट रहेगा रहेगा और टेन थोजिन तक अवेलेबल रख कर रहे हैं उनको डिस्ट्राइस करने के लिए और अपना जो सर्विलेंस मेकेनिजम है उसको बढ़ाने के लिए कुछ हमने जो प्राइविट डॉक्टर्स हैं गुवर्मेंट के ब्यांड उनको भी कुछ वालेंटेस वाले पास आ रहे थे तो हमने ब्रॉड अपील दी थी प्रॉड शनिटेशन वह सभी डिपार्टमेंट्स अपना काम कर लें पर आने वाले दिनों में फिर से हमें डिपार्टमेंट्स का जो फूट्प्रिंट है वह भी काम करने के जरूर दा क्योंकि जब तक लॉग्डन कंप्रीट हम नहीं करते हैं वह बहुत सक्सेस्फु लि दिवरी की जाएगी और वन पॉंट फाइव लाग फैमिलीज हैं उनके लिए हमने स्कीम डिवाइस की है तुटी एस से स्टार्ट होगा और जो भी राज राशन डिस्टिवेशन है अंडर कम्प्रीट मेडिकल सुपरिशन और सभी प्रकॉशन रखते हुए राशन जाएगा डिपार्टमेंट को भी और अभी उसके डिलीवरी भी शुरू हुआ है चल रहा है और बाकी जो इन फैक्ट अपना स्कीम का है उसके लगवा है लगब 97 केसी ऐसे हैं जिनको ट्रैक किया गया है जिन्हों ट्रेवल हिस्ट्री अपनी हाइड की या स्कीप किया 97 ज लिए जाएगा उसके अलावाज वो अफिशल टीम से डिफरेंट डिपार्टमेंट की वो ग्राउंट पर हैं मैं पॉब्लिक से आपके जरीया से एक ही अपील करना चाहूंगा के मेडिकल फ्रेटिनिटी और तमाम डिपार्टमेंट जो सेंसल सर्विसिस के हैं वह आपके सेंटेशन या हैं मुनस्पल सर्विसेज मेनेजमेंट जितने भी लोग हैं वह काम कर रहे हैं अब लेकिन इसके साथ ही देखें मैं अक्सर देखता हूं कि डिस्कोर्स रहता है कि हमारे पास मेडिकल फेसिलिटीज क्या अविलेबल है जो दुनिया की सबसे अड़्वांस क को रोकने की जो जरूरती वो शाइद नहीं हो पाया तो मेरी सबसे अपील रहेगी कि बड़े क्रिटिकल स्टेज पर आम हैं अभी डिरेक्टर साब एक अची न्यूज भी आपके साथ शेयर करेंगे मैं इन्हीं को माइक दोंगा कैसी न्यूज क्या है लेकिन अपना रहेगे कि आने वाले कुछ दिन जो भी अडिनिस्टेशन की तरफ से एडवाइजरी है या रिस्ट्रिक्शन के ओर्डर से उनको इन लेटर इन स्पिरिक्ट वो करें और हमने मसाजिद से भी रिक्वेस्ट की है उनको भी रोपिन किया है अनौन्स करने के लिए लोग अप हम कोपरेट करें और जैसे सेक्डों की तेदार में अभी भी मारे पास मैसेज़ अभी आए हुए हैं जो वेरिफिकेशन की प्रोसेस में है कि जिन्हों ने ट्रेवल हिस्ट्री अपनी हाइड की है I think that becomes a sort of time bomb जिसको I don't know कैसे फॉतर हम डिफ्योज भी करेंगे लेकिन इसको स्ट्रेस ओड जो काफी सारे लोगों ने किया इस स्टेज के भी हम लोग सब त्यार इसको टेकल करने के लिए सबसे की और क्रिटिकल इसमें रोल जैसे मैंने अलुड़ी कहा कि हमारी मेडिकल फेसिलिटी का रहता है पर्टिकुर्ली स्कीम्स गोर्मेडिकल सब्सक्राइब करेंगे बहुत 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 अखलीफ है और जो मेरे फ्रेंट लाइन टीम मैनेजर्स हैं उनकी एफर्स के वजे से शी रेकावरिग रेकावरी निएसली और फोफ़ जो इसकी इन्फेक्टिविटी जो है बहुत ज्यादा है और इसकी ट्रंसमिशन जो है बहुत फास्ट है ये एक प्रॉब्लम है इस इंफेक्शन के हाले से इस पेशन को जो हमने ट्रीटमेंट दिया जैसे हमने आइसलोट किया और जिस हिसाब से ये रिकावर कर रही है वे वेरी कांफिड़न्ट के हम और बाकी पेशन्स के साथ भी ऐसे ही ट्रीटमेंट के साथ उनको सेहदा प्षोने में मदद करेंगें आज तक हमारे पास 31 ऐसे पेशन्स आये थे जिन में से हमने 12 को डिस्चार्ज किया है वो गर चले गए हैं वो अंडर सर्वलेंस हैं आप देशन्स आयम जो इस वकित हमारे पास बाकी नगेटिव पेशन्स हैं जिनको अभी भी हमने कुरंटेन फेसलिटी में रखा हुआ है वो भी बिलकुल असी तरह से सहताव हो रहे हैं दिस पॉजिटिव पॉजिटिव पास एक कुरंटेन फेसलिटी है फर 30 बैट्स हमारे पास आइसलेशन फेसलिटी है फर 10 बैट्स जो पॉजिटिव पेशन्स होंगे वहां हम दस मरीज को रख सकते हैं और वहां पर हमने चार वेंटलिटर्स की फेसलिटी रखी है इस चीज़ को हम आगे थोड़ा सा और एक्स्टेंट कर रहे हैं हमारा एक युनिवस्ट पड़ी वेंटलिटरी किपास्टी की तो हम वहां पे 20 ओर बैट्स की वेंटलिटरी गुंजाइश रखेंगे जिसके लिए मैंने समान मगाय हूँआ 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 है हमने अमर्जंसी ट्रैक पे वो बिर्चेश के थे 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 अधर पास आज तक हमने 57 संप्ल्स को टेस् 57 संप्ल्स में से 55 हमारी लबराटरी ने देखे हैं निगेटिव आया है एक पहले पॉजिटिव आया था जिसका मैंने जिकर किया अभी अभी एक रिपोर्ट फिर से हमारे पास आया है वो भी पॉजिटिव है ये संप्ल हमें गर्मन्न मेंडिकल कॉलेज बारमला से आया थ और इसकी रिपोर्ट हम अभी अभी इशू कर रहे हैं मेडिकल फिसलिटीज है चाहे युएस हो इतली हो इतली में वन अप दे बेस्ट मेडिकल सिस्टम्स था हमारी दुनिया में बार आप ते देख लिए कैसे कुलाइब्स हो रहा है जैसे चाइना ने इसको कंटें किया द्रास्टिक मेडियर्स लिए ऐसे ही शायद उसी चाइना मॉडल के हिसाब से हमने भी कुछ एच्छे खातरखा स्टप्स लेनी की जुरूरत है दबेस्ट अमंग इस दाइस के हम जो एडवाईजरीज रोज अग्वारूम में एडिमिस्ट्रेशन के दरफ से आते हैं एल् पर सकती से हमल करें तो उस हिसाब से शायद हम इस ट्रांसमिशन को कंटेन कर सेते हैं अग्वाईजरीज को अपनाते हुए दूसरे लोगों को साथियों को गर के लोगों को और जो भी हमारे कंटाइक्ट में हो अकसर हम इलेक्ट्रानिक मीडिया को यूज करें जितना हम सोचल डिस्टंसिंग इत्यार करेंगे उतना बेटर रहेगा जितना हम इलेक्ट्रानिक मेडिया को यूज करेंगे, उतना बेटर रहेगा, हमें इन चीजों से दूर रहना पड़ेगा. The only way to stop this chain is to observe the distance. My urgent request and my earnest appeal to the entire public would be follow the advisers from the government, follow the advisers from doctors, from health departments. साथ मैं हमें जो हैंड वाशिंग के लिए, सोशल डिस्टेंसिंग के लिए, कफ, सिनीजिंग एटिकेट्स के लिए जो कहा हुआ है, वो follow करें. अगर किसी पेशिंट को travel history है, अगर वो asymptomatic है, वो self-declare करें, गर्वर्मन्ट की जाच में लाए, health agencies की जाच में लाए, हम हाजर हैं खदमत करने के लिए. अगर कोई symptomatic है, travel history भी है, या गर में family members को travel history के साथ किसी और positive patient के साथ contact की history है, health worker है, जिसने किसी positive patient को treat किया है, अगर उसको कोई भी mild symptom है, वो सामने आए, self-declare करें, और treatment और test ये दोने चीज़ें बहुत जरूरी हैं. एक और important message में देना चाहता हूँ, वो ये कि जो दवाई हैं इस बारे में try की जा रही है, hydrogen, hydroxychloroquine, antiviral drugs, लोग इन दवाईयों को खुद ही इस्तमाल ना करें, अपने आफ परचेज ना करें, hoarding ना करें इन चीज़ें की, क्योंकि जो hydroxychloroquine है, इसका एक बहुत बड़ा side effect है, return apathy, blindness एक बहुत बड़ा side effect है, हमें इस चीज़ को डॉक्टर की इस सलह के बिना नहीं देना चाहिए, यह बहुत important बात है, जहां इसका role बनता है, जहां इसका prophylactic role बनता है, चाहिए वो healthcare giver है, चाहिए वो symptomatic patient है, positive patient है, वहां अलग बात है और वो भी जब doctor advise करेंगे तब दे दे, अपने आफ कोई भी शख्स इस दवाई को ना ले ले, यह में जुरूर कहना चाहता हूँ. The last point I want to convey is, in order to succeed in this global war against this tiny microorganism, which has proved to be the tiniest but the deadliest, and in this war against this tiniest but the deadliest virus, the global efforts are and our efforts are combinedly, to see to it the transmission is minimized, transmission is cut down to zero. उसके लिए मैं रुक्यास रहेगी, stay home, stay safe, live and let others live. सिर्फ वो लोग असपाल का रुक्त करें जिनको इस तक्लीफ का खद्शा हो, वो लोग जिनको मौमली नव्यत की तक्लीफ हो, जो peripheral centers में भी possible treatment possible हो वहाँ पे वो tertiary care centers के रुख ना करें क्योंकि tertiary care centers में इस तकलीफ के patients के होने के ज़्यादा इतिमाल रहेंगे testing के हवाले से, turnover के हवाले से तो गुजारिश यही रहेगी कि जहां तक हो सके, गरों में रहें health agencies के साथ राबते में रहें telecommunications को यूज करें social websites को यूज करें electronic media को यूज करें electronic transactions करें marketing के लिए जितना मुंकिन हो के social distancing को अपना के इस global war को success story में बदल दे Thank you जितना मुंकिन के साथ और बाकी जो हमारे essential services departments है उनके साथ मिलके हम लोग हमारी strategy है उस पर काम कर रहे हैं उसमें हमारा prevention measure से लेकर control measures और surveillance जो है वो है और साथ ही साथ में इसका जो है जो है जो है जो हास्पिटल लगल पे हो रहा है उसकी supplies को मेंटें करना वहां पर medicine को मेंटेंड करना बेपी kids को मेंटेंड करना तो यह सारा health department यह कर रहे हैं और मैं आपको बता दूं कि हमारे पास अभी sufficient सप्लाइज की बात करें और कश्मी डिविजिन की बात करें कास लोग पर सप्लाइज के दोर पे हम लोग sufficient है और और सप्लाइज हमारी जो है ग्यार इन वे हमारा उपिस प्रोकुर्मेंट प्रोसेस इस अंड़ वेंटिलेटर्स वी आर को क्योरिए जो की सब्सक्राइज की बात करें जो इसमें और आड़ हो जाएगा साथ ही साथ में और भी जिस पी तरह की हम जो रोटीम में जो डिमांड जाती हैं डिस्टिक से भी कलेक्ता है बले ही वह इनकी पी-पी की हो आई वारी ट्रांसकूर्ट मेडियों की हो या फिर मास्की हो या जाएगा मिमां पी ट्रांसक्राइज ने और भी खर्शानकरें में ट्रांसक्पेंटरोट झूस उनके तरह मा ट्राइंटियों जो करते हैं और उनकी डिस्ट्रान जाकिंग किया गया है और जो आब चेस के सते हैं इस पर हम यह कहना चाहेंगे, यह जैसा कि डॉक्टर साब ने भी आपको बताया कि हमें चेन है उसको ब्रेश करना है और उसके लिए बड़ा जरूरी है कि जो कॉंटक्ट है वो मिनिमम हो तो उसके लिए यह रिस्टिक्शन हैं और हम लोगों से अपील करते हैं कि वो मिनिमम हम घर से बहार निकलें जब तक कि कोई अमर्जनसी ना हो या कुछ ऐसा कोई बहुत ही ज़रूरत की चीज ना लेनी हो तब तक वो बहार ना निकलें और पब्लिक गैधरिंग अवाइट करें किसी भी तरह का कोई फंक्शन अवाइट करें और इस वकट जरूरी है कि हम यह कि ट्रांस्विशन का रोक हैं इसका जो चेन बन जाती है वो ब्रेक करें ताकि जो नंबर है जो फेक्शिस डिजीज के हो सकते हैं कि वो कम हो जाए और इसके लावा हमारे जो आज जिस तरह अब ने बताया कि दो केसिस और प्रॉस्टिवा हैं तो इनकी भी कॉंटाइक ट जहां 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 हमने कुछ मोबाइल नंबर्स भी दिया हैं एराउंड 25 जो हमारे specialist doctors हैं जो किसी भी शक्स को किसी भी टाइम पे consultation दे देंगे इंडिस्टिशन को आने की जुरुएत नहीं जहां तक उन से अवाइड उसके जैसे मैंने कहा कि फंडमेंटल चीज जो है इसमें containment करने के लिए वह है कि हम social distancing करें वह अगर social distancing इस सवाले से करेंगे कि हम ज्यादा गरों में ही रहेंगे we stay at home जितनी देर हम stay home में करेंगे उतनी दिर हम इस chain को break कर पाएंगे सब्सक्राइब करेंगे कि इस फ्लाइट में जोबी प्रसेंजर आएंगे irrespective of the travel history को quarantine किया जाएगा क्योंकि जैसे आज की दो केसिते इन में से एक केस जैसे आपने आपने औरडी कोश्ण बेस किया था कि और ट्रेवल इस्ट्री उनकी रही है दूसरे जो दूसा जो केस ह है उनकी travel history outside country नहीं नहीं रही है that was within country and that is more worrisome इसलिए आज जो लास फ्लाइट आ रही है उसमे जतने में पैसेंजर है उनको quarantine में लिए जाए